प्रिय विद्यार्थियों, मैं सुभाष चंद्र शर्मा आपका आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करता हूं। और मैं आज आपके लिए इंग्लिश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो पोर्शन है वो लेकर के आया हूं और उसकी जो श्रृंखलाएं हैं वो आपको समय-समय पर मिलती रहेंगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो आज मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ वो ट्रिकी VOCABULARY, यानी कि जो शब्दावली है उसे हम ट्रिक से कैसे याद करें आप समझ सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि जो भी एग्ज़ाम आता है अभी, चाहे हमारा सी एच एस एल हो, चाहे हमारा सी जी एल हो, चाहे हमारा हेड कांस्टेबल हो, अन्य कोई भी एग्ज़ाम हो जिसमें इंग्लिश आ रही हो, उसमें जो वॉकेब आती है वो हमें कहीं ना कहीं कंफ्यूज करती है और स्टूडेंट उसको याद करने में भी जो है परेशानी महसूस करता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना ट्रिकी वॉकेब, ताकि आप आसानी से जो वॉकेब हैं उसे समझें और अपने एग्जाम में अच्छे अंक प्राप्त करें। तो चलिए हम शुरू करते हैं और हम अपना जो पहला वर्ड है वो यहाँ पर लेते हैं और हमारा जो पहला वर्ड है वो है एबेस। क्या है? अबेस। अब देखिए, हम जब अबेस की बात करते हैं तो हमें इसको समझना है कि हम किस प्रकार से इसका अर्थ निकालें और कैसे हम इसको समझेंगे। तो देखिए, मेरे तरीके से समझें, हम इसको ए मान लेते हैं और ये बेस मान लेते हैं, ठीक है। और आप जानते हैं कि ए जो होता है वो हमारा अरे होता है, ठीक है। जब हम बोलते हैं कि ए इधर आइए, तो हमने बोला ए यदि बेस, जरा देखिएगा, या आधार कमजोर होगा होगा तो लोग तो अपमानित करेंगे ही। ट्रिक समझिएगा यहां पर प्यारे विद्यार्थियों, मैंने लिखा ए और इसको थोड़ा समझिएगा, ए यानी कि अरे, हमने कहा यदि बेस यानी कि आपका आधार वीक होगा, कमजोर होगा, तो लोग क्या करेंगे आपको? श्योर है कि आपको अपमानित करेंगे, आपको अपमानित करेंगे या आपको नीचा दिखाएंगे। तो अपमानित करना और नीचा दिखाना एबेस से तात्पर्य होता है। तो एबेस मींस अपमानित करना। ए यदि बेस मजबूत होगा तो लोग आपको अपमानित नहीं करेंगे, और यदि आपका बेस ही कमजोर होगा तो कहा गया है little knowledge is always a dangerous thing, तो वो आपको अपमानित करेंगे ही। तो आप शायद अच्छे से समझ गए होंगे एबेस मींस अपमानित करना या किसी को नीचा दिखाना। अब हम नंबर टू की ओर चलते हैं, और जब हम नंबर टू की ओर चलते हैं तो हम बोलते हैं एबेट। अब जब हम अबेट की बात करते हैं, यहां पर अबेट की बात करते हैं तो देखिए आप जरा समझिएगा अबेट का, देखो थोड़ा समझिएगा फिर से, जो मैं ट्रिक आपको बताने जा रहा हूं। ए बी यानी कि अब, ठीक है, और एट यानी कि खाया। वो कह रहा है कि अब एट नहीं किया तो कमजोर हो जाओगे, कमजोर हो जाओगे। देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि यहां पर यह ट्रिक क्या है। देखिए वो कह रहा है एबिट, अब ए बी से हमारा मतलब अब और एट खाया। वो कह रहा है कि यदि अब आपने नहीं खाया, यदि हम नहीं खाएं, हम खाना छोड़ दें तो क्या होगा, कमजोर हो जाएंगे। यानी कि कमजोर होना, क्षीण होना या कम होना, कमजोर होना, क्षीण होना या कम होना। तो शायद आप समझ गए होंगे कि एबेट मीन्स क्या होता है, कमजोर होना, क्षीण होना या कम होना। शायद आप इस ट्रिक को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और नंबर तीन, नंबर तीन की जब हम बात करते हैं तो हमें वर्ड मिलता है एबरेंट। क्या मिलता है? एबरेंट। अब हम एबरेंट को देखने की कोशिश करते हैं। देखिए हमारे भारतवर्ष में, और मैं भारतवर्ष नहीं, मैं आ, पूरे इस वर्ल्ड की बात करता हूं, आ, इसमें आ, बहुत से लोग हैं कि जो रेंट पर रहते हैं, अर्थात उनका जो निवास होता है उसके लिए उन्हें किराया देना पड़ता है। तो जब हम अभी रेंट की बात कर रहे हैं तो थोड़ा इस ट्रिक को देखिएगा। ए बी अब रेंट, अब वो बोल रहा है अब रेंट नहीं दिया, रेंट का मतलब किराया, अब रेंट नहीं दिया तो क्या होगा? यदि आप समय से किसी का किराया नहीं पहुंचाते हैं तो क्या होता है आपके साथ में? वो सीधा आपको बोल देता है कि आप कहीं अन्य स्थान पर देख लीजिए अपना, क्योंकि मैं किसी और को देने वाला हूं इसको रेंट पर। यानी कि यदि आप रेंट समय से नहीं देते हैं तो जो आपका ओनर होता है, जो मकान का मालिक होता है, उसका व्यवहार जो होता है वो बदल जाता है। तो अब रेंट यानी कि किराया नहीं दिया तो क्या होता है? मकान मालिक का व्यवहार बदल गया, व्यवहार बदल गया। देखिए मैं आपको फिर समझाता हूं। ए बी यानी अब, रेंट यानी किराया। अब आपने रेंट नहीं दिया तो क्या हुआ? मालिक का व्यवहार बदल गया, यानी कि व्यवहार में परिवर्तन आ जाना, व्यवहार बदल जाना, एबिरेंट। समझ गए होंगे। अब यहां से आगे नंबर फोर, एबेट। जरा समझिएगा प्रिय विद्यार्थियों, एबेट। अब देखिए एबेट यानी कि ए, और मैंने जैसा कि प्रथम में लिखा अरे बैट, बैट से तात्पर्य आपका क्या होता है? शर्त। ए बैट, उसने कहा ए बैट मत लगा अपराध में सहायक होती है। दोबारा से देखिएगा, मैंने लिखा अबेट, अबेट यानी कि ए, शर्त मत लगाइए किसी से भी, यानी कि एक तरीके से गैम्बलिंग मत कीजिए, जुआगिरी मत कीजिए, क्योंकि आप उसमें हारेंगे और जब हारेंगे तो आप कहीं ना कहीं अपराध करने से नहीं चूकेंगे, यानी कि अपराध को बढ़ावा देना, किसी को उकसाना या अपराध में सहायक होना। फिर से समझिए, ए बैट मत लगा यानी शर्त मत लगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो वो किसमें सहायक होती है? अपराध में सहायक होती है, किसी को उकसाने में सहायक होती है, किसी को बढ़ावा देने में सहायक होती है। तो शायद आप समझ गए होंगे, अबेट मीन्स होता है बढ़ावा देना, उकसाना या सहायक होना। तो शायद आप अच्छे से समझ गए होंगे। नंबर फाइव को देखते हैं। नंबर फाइव, नंबर फाइव को देखें, बहुत अच्छा वर्ड है अबोर। जब हम अबोर को देखते हैं तो अबोर क्या कहता है? फिर वही ए भोर, भोर से तात्पर्य आपका क्या होता है? सुबह। ए भोर में उठने से घृणा क्यों करो, घृणा क्यों करते हो? जरा देखिएगा, थोड़ा ट्रिक को देखिएगा। अबहोर की हम बात कर रहे हैं। अभी आजकल एक लाइफ स्टाइल ऐसा हो गया है कि हम थोड़ा लो लेट जब उठते हैं तो हम थोड़ा अच्छा समझते हैं कि हम लेट उठ रहे हैं, भले ही वो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता हो। लाइफ स्टाइल भी इतनी चेंज हो गई है कि हमारा जो ड्यूटी टाइम होता है, हो सकता है कि वो रात के दो बजे तक हो, बारह बजे तक हो, दस बजे तक हो, तो हमें थोड़ा लेट उठने का मतलब हैबिट हो जाती है। तो वो कह रहा है कि ए भोर यानी कि सुबह में उठने पर घृणा क्यों करते हो? तो घृणा करना, एबोर, एबोर मीन्स होता है घृणा करना या नफरत करना। तो शायद आप बड़े अच्छे से समझ गए होंगे कि एबोर मीन्स क्या होता है, घृणा करना या नफरत करना। चलिए अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं और नंबर सिक्स की ओर चलते हैं। और जो हमारा नंबर सिक्स पर जो मैं वर्ड लेकर के आ रहा हूं वो लेकर के आ रहा हूं एब्जेक्ट। क्या लेकर के आ रहा हूं? एब्जेक्ट। अब जब हम एब्जेक्ट को देखते हैं तो जो एब्जेक्ट से मिला-जुला जो हमें वर्ड दिखाई देता है वो दिखाई देता है ऑब्जेक्ट। क्या दिखाई देता है? ऑब्जेक्ट। और यदि हम ऑब्जेक्ट की बात करते हैं तो ऑब्जेक्ट से सामान, हम यहां कर्म की बात नहीं करेंगे, ऑब्जेक्ट सामान से भी तात्पर्य रखता है। तो हमने कहा कि आ, उसके घर पर कोई, अब एब्जेक्ट को देखिएगा, एब्जेक्ट को हमने क्या कर दिया? ऑब्जेक्ट यानी कि सामान। उसके घर पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, नहीं है। अब नहीं है तो हम कह सकते हैं तो उसकी बड़ी दयनीय स्थिति है। कैसी स्थिति है? दयनीय स्थिति है। अब हम यहां पर बात कर रहे हैं कि जो एब्जेक्ट है, हमने कहा बड़ी ही दयनीय सी स्थिति है। तो एब्जेक्ट यानी कि ऑब्जेक्ट यानी कि सामान। अब किसी के घर पर कोई सामान नहीं है तो बड़ी ही गरीबी की हालत में है, यानी कि आ, उसकी जो स्थिति है वो कैसी है? दयनीय। तो एब्जेक्ट मीन्स क्या होता है? दयनीय, दीन या हीन होना। तो ये क्या है हमारा एब्जेक्ट से तात्पर्य। अब हम यहां से फिर से आगे बढ़ते हैं और नंबर सेवन को देखने की कोशिश करते हैं। और नंबर सेवन की अगर हम यहां पर बात करते हैं तो हमें फिर से एक और वर्ड यहां पर दिखाई देता है और वो वर्ड है आपका अबॉर्ड। क्या है? अबॉर्ड है। और जब हम अबॉर्ड की बात करते हैं तो अबॉर्ड से जो हमारा तात्पर्य है, अबॉर्ड से अगर हम तात्पर्य की बात करें तो वो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूं, लेकिन अभी जब हम एक अबॉर्ड से मिलता जुलता शब्द देखते हैं तो हमें अब्रॉड दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है? अब्रोड। और जब हम अबॉर्ड की बात कर रहे हैं तो हम अगर जब इसको अब्रोड से जोड़ते हैं तो अब्रोड यानी कि फॉरेन यानी कि विदेश, तो हम कहेंगे कि उसका एब्रोड, देखिए एबोर्ड को किससे जोड़ रहे हैं आप? एब्रोड से। इस एबोर्ड को किससे जोड़ रहे हैं? एब्रोड से। और एब्रोड क्या होता है आपका? विदेश। ठीक है, तो हम कह रहे हैं कि उसका एब्रोड में भी क्या है? निवास है। क्या है? निवास है। दोबारा से देखिए, तो हमने कहा एबोर्ड यानी कि एब्रोड से जोड़ा, तो एबोर्ड मीन्स क्या होता है? निवास होना, घर होना या आवास होना। तो एबोर्ड को आप शायद अच्छे से समझ गए होंगे। एबोर्ड मीन्स निवास होना, निवास स्थान होना, घर होना, आवास होना। और एबोर्ड को हमने किससे जोड़ दिया है? केवल अब्रोड से। और शायद एग्जाम में यदि ये वर्ड मिलता है तो हम बड़ी आसानी से इसको वहां पर कर लेंगे। अब हम यहां से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं और कुछ और वर्ड यहां पर हम देखते हैं। और कुछ और वर्ड जब हम यहां पर देखते हैं तो नंबर एट आपके ट्रिकी वर्ड की ओर हम चलेंगे यहां से और देखते हैं कि वो क्या कह रहा है। नंबर एट, नंबर एट पर हम चर्चा करते हैं। और जब हम नंबर एट पर चर्चा करते हैं तो नंबर एट यानी कि एब्रिज। और एब्रिज की यदि हम बात करते हैं तो देखिए एब्रिज, ए, ए मीन्स हमने बताया अरे, ब्रिज, ब्रिज आप जानते हैं क्या होता है? पुल होता है, नदी नालों पर बना हुआ होता है। तो वो कह रहा है ए ब्रिज यानी कि पुल बनाकर हम क्या करते हैं जब हम पुल बनाते हैं? पुल बनाने का हमारा उद्देश्य क्या होता है कि जो हमारा एक लॉन्ग वे होता है उसको शॉर्ट वे में कन्वर्ट कर देता है वो। तो वो कह रहा है ए ब्रिज या पुल बनाकर रास्ता छोटा कर दो। जरा देखिए, हमने कहा ए ब्रिज यानी कि पुल बनाकर हम क्या कर दें? रास्ता छोटा कर दें। तो किसी को, किसी वस्तु को छोटा करना, संक्षिप्त करना या उसको घटाना। हमने कहा छोटा करना, संक्षिप्त करना या क्या करना? घटाना। ये किससे होता है? एवरेज से होता है। किससे होता है? एवरेज से होता है। इसके बाद हम फिर से आगे बढ़ते हैं और नंबर नाइन को देखते हैं। नंबर नाइन एब्रोगेट क्या है नंबर नाइन? एब्रोगेट। अब ये जो हम एब्रोगेट की बात कर रहे हैं तो इसे कैसे समझे एब्रोगेट को? देखिए ए बी, ए बी से तात्पर्य हमारा अब हो गया, रो गेट सभी जानते हैं गेट, ठीक है, एक तरीके से दरवाजा या मेन आपका एंट्रेंस। तो वो कह रहा है कि अब रो गेट पर बैठकर, अब रो गेट पर बैठकर, क्योंकि सभी फॉर्म, क्या बोला हमने, सभी फॉर्म निरस्त कर दिए गए हैं, निरस्त कर दिए गए हैं। देखिए दोबारा से ध्यान दीजिएगा, तो हम यहां बताना चाहते हैं अब रो गेट पर बैठकर, अब गेट पर बैठकर क्यों रोए? क्योंकि जो सारे के सारे फॉर्म हैं वो क्या कर दिए गए हैं, निरस्त कर दिए गए हैं, समाप्त कर दिए गए हैं। तो निरस्त करना, समाप्त करना या प्रभावहीन करना, क्या कर देना, प्रभावहीन करना, ये सब एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। तो निरस्त करना, समाप्त करना या प्रभावहीन करना, एब्रोगेट, शायद आप समझ गए होंगे प्रिय विद्यार्थियों इसको, ठीक है। इसके बाद हम अपने नंबर टेन और अंतिम वर्ड की ओर चलेंगे आज के लिए। अब वो क्या है, एब्जोल्व। क्या बोल रहा है, एब्जोल्व। अब एब्जोल्व को देखते हैं। ए बी फिर से वही, अब सोल्व। हम किसी भी सवाल की बात करें, हम किसी भी केस की बात करें, सोल्व हो जाए वो, तो जब वो सोल्व हो जाता है तो क्या होता है, हमको छूट मिल जाती है, हम मुक्त हो जाते हैं, हमें जो करना होता है उससे हमको ग्रीन सिग्नल मिल जाता है। तो वो कह रहा है, मैं इसको यहां ऐसे समझ लूं, अब केस यानी कि मामला, अब केस यानी कि मामला सोल्व हुआ, सोल्व तो वह भी क्या, दोष मुक्त हुआ। प्रिय विद्यार्थियों ध्यान दीजिएगा, हमने लिखा एब यानी कि अब, सोल्व यानी कि सोल्व हुआ, क्या मैटर, कोई भी मामला सोल्व हो गया तो हमने उसे क्या कर दिया, दोष मुक्त कर दिया। उसको क्या कर दिया गया है वहां पर, दोष मुक्त कर दिया गया है। तो दोष मुक्त करना, छुटकारा पाना, ठीक है, और या बरी करना। क्या करना? बरी करना। ये किससे तात्पर्य होता है? एब्सोल्व से। मैं फिर से समझा दूं, अब केस सोल्व तो वह भी दोष मुक्त, यानी कि वह भी बरी और उसे भी छुटकारा मिल गया है। तो मैं समझता हूं कि प्रिय विद्यार्थियों, जो मैंने ये ट्रिकी वोकेब में अभी आपको ये टेन वर्ड्स समझाए हैं तो आप इन्हें बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। और यदि ये वर्ड आपको आपके एग्ज़ाम में मिल जाते हैं तो आप बड़ी आसानी से उनका जो हिंदी मीन है उसे समझेंगे और उन्हें अंक में कन्वर्ट कर लेंगे, या वो आपको अंक में बढ़ोतरी करने में सहायक होंगे। तो मैं इस श्रृंखला को आगे भी कंटिन्यू रखूंगा और मैं समझता हूं कि आपको यदि ये ट्रिकी वोकेब का जो छोटा सा हमारा जो संक्षिप्त सा सीरीज़ में फर्स्ट है वो यदि समझ में आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और उसके साथ साथ सब्सक्राइब करना अपने पसंदीदा YouTube channel the Neelanchal classes को बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं पुनः आपको फिर से ट्रिकी वोकेब की सीरीज के साथ उपस्थित यहाँ पर होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।